हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। परमानेंट टीचर वैकेंसी जिसमें सभी राज्यों के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। निःशुल्क आवेदन करना है, कोई फीस नहीं देनी है। सैलरी इसमें जो है 45,000 से लेकर 65,000 पर मंथ जो है रहने वाली है। सब्जेक्ट पोस्ट वाइज जो कि हम नोटिफिकेशन में देखेंगे, ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर ही सारी चीज़ें हम चेक करते हैं। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले आप लोगों को बता दूं कि केरला स्कूल आर के पुरम जो कि दिल्ली में है, जॉब लोकेशन आपकी दिल्ली ही रहने वाली है। वैकेंसी पहले भी यहाँ से जारी की गई थी, उस वक्त जो है एज और क्वालिफिकेशन जो है जो कि मेंशन नहीं की गई थी। अभी जो है ये सारी चीज़ें डिटेल में आ चुकी हैं। वैकेंसी जो है लेक्चरार की है, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स की है, जिन्होंने पहले वीडियो नहीं देखा था तो अभी जो है डिटेल में एडवर्टीजमेंट जारी कर दिया गया है। असिस्टेंट टीचर की वैकेंसी है, नर्सरी टीचर्स की वैकेंसी है, एमटीएस की वैकेंसी है। अब देख लेते हैं पोस्ट वाइज एज और क्वालिफिकेशन। सैलरी जो कि मैंने आप लोगों को पहले भी बता दी थी कि यहाँ पर जो सैलरी है 45,000 से लेकर 65,000 पर मंथ रहने वाली है, अलग-अलग पोस्ट वाइज रहेगी। लेक्चरर में कंप्यूटर साइंस, केमिस्ट्री और हिस्ट्री ये तीन सब्जेक्ट हैं। एज लिमिट 30 ईयर है, 30 ईयर जो है इससे अधिक होनी चाहिए थी लेक्चरर के लिए। 30 ईयर जो है इन्होंने गलत ही मुझे लगता है लिख दिया है। Minimum education qualification computer science के लिए बीई, बीटेक कंप्यूटर साइंस या आईटी से, पीजीडीसीए साथ में, डोएक सी लेवल का डिप्लोमा, साथ में जो है एक साल का टीचिंग एक्सपीरियंस, या फिर एमएससी कंप्यूटर साइंस या एम एम सी ए एक साल के टीचिंग एक्सपीरियंस के साथ। इसमें जो अनुभव मांग रहे हैं लेक्चरर के लिए। लेक्चरर केमिस्ट्री की जो वैकेंसी है तो एमएससी आपने केमिस्ट्री से किया हो या बायो केमिस्ट्री से किया हो, 50% या इससे अधिक मार्क्स के साथ में, और बीएड बिल्कुल मांगा गया है। लेक्चरर हिस्ट्री की वैकेंसी है, ये जो है रिजर्व है, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए रिजर्व है, तो केवल पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट ही इसमें आवेदन करें। एमए हिस्ट्री से होनी चाहिए, बीएड होना चाहिए। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर की वैकेंसी है कंप्यूटर साइंस, नेचुरल साइंस और मलयालम विषय में, ठीक है। इसमें 30 साल है उम्र। टीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए बीसीए, बीएससी कंप्यूटर साइंस से या फिर ग्रेजुएशन के साथ में ए लेवल का डोएक आपके पास हो, बीटेक वाले अप्लाई कर सकते हैं कंप्यूटर साइंस से या आईटी वाले। टीजीटी नेचुरल साइंस में जो है यहाँ पर ऑप्शन देखें कि BSc with minimum 50% marks और सब्जेक्ट इसमें है फिजिक्स या chemistry, biology, botany, zoology, anthropology, life science, electronics, biotechnology, biochemistry, biomedical science, molecular cell biology, microbiology, applied science and zoology, या फिर MSc in any of these above mentioned subject with at least 50% marks, ठीक ठीक है, बीएससी या एमएससी में। 4 साल का जो है आपके पास यहाँ पर 4 year integrated program from any NCTE recognised institution. तो यहाँ पर जो है बीएससी या फिर एमएससी में आपने जो है ये सब्जेक्ट पढ़े होने चाहिए, बीएड होना चाहिए और ctet पेपर टू क्वालिफाई होना चाहिए। टीजीटी मलयालम की जो वैकेंसी है तो इसमें बीए मलयालम 50 परसेंट मार्क्स या इससे अधिक बीएड होना चाहिए, ctet पेपर टू होना चाहिए। असिस्टेंट टीचर थर्टी ईयर है, क्वालिफिकेशन इसमें ट्वेल्थ के साथ में दो साल का डिप्लोमा जिस भी नाम से जाना जाता हो, डी एल एड हो सकता है, बी एल एड हो सकता है, डी एड है, बी टी सी है। इसमें इन्होंने एक और कंडीशन लिख दी है कि इंग्लिश जो है सेकेंडरी लेवल पर आपने पढ़ी हो, साथ में मलयालम जो भाषा है उसकी आपको जो है नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है, बोलनी आनी चाहिए। ctet पेपर वन आपका क्वालिफाई हो। नर्सरी टीचर के लिए भी जो है इन्होंने कहा है कि इंग्लिश सेकेंडरी लेवल पर आपने पढ़ी हो, आप पास हो उसमें और मलयालम लैंग्वेज में जो है आप बोल सकें, कम्युनिकेट कर सकें, ठीक है। और साथ में नर्सरी टीचर के लिए ट्वेल्थ फोर्टी फाइव परसेंट या इससे अधिक और डिप्लोमा या सर्टिफिकेट नर्सरी टीचर एजुकेशन का कम से कम दो साल का होना चाहिए या फिर बीएड नर्सरी से आपने किया हो। एमटीएस के लिए यहाँ पर टेंथ क्वालिफिकेशन मांगी गई है। पीएन माली चौकीदार स्वीपर के लिए 18 से 25 वर्ष इसमें उम्र रखी गई है। एज कैलकुलेट होगी 11 नवंबर 2024 इसको मानकर, ठीक है। तो लास्ट डेट यही है 11 नवंबर 2024। आयु सीमा में छूट जो है पीडब्ल्यूडी और एक्स सर्विसमैन को दी जाएगी। तो ये वैकेंसी है। Vacancy Kerala school R K Puram Delhi से है, आपको बता दी है। इसमें वैकेंसी चेक करने के लिए आप लोगों को क्या करना है, ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है और ऑफिशियल वेबसाइट पर यहाँ पर आप देखेंगे अबाउट अस में थर्ड नंबर पर है वैकेंसीज, इस पर क्लिक कर लेना है। ये पूरा जो है यहाँ पर एड्रेस दिया हुआ है, Kerala education society senior secondary school sector eight R K Puram, a linguistic minority government aided school है ये। कितनी पोस्ट हैं यहाँ पर दिया हुआ है, ये एड्रेस है। एप्लीकेशन फॉर्म जो है यहाँ पर क्लिक करेंगे, एप्लीकेशन फॉर्म जो है डाउनलोड हो जाएगा। रिक्रूटमेंट रूल जो भी बताए मैंने अभी वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। डिटेल में एडवर्टीज़मेंट भी जो आपको देखने को मिल जाएगी। ये एप्लीकेशन फॉर्म है, ठीक है। तो एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को दिखा दिया, पूरा जो है जितने भी रूल इन्होंने बताए हैं वो आपको बता दिए हैं। तो और भी जो है वैकेंसी किसी भी राज्य की आती है बिल्कुल आप लोगों के साथ शेयर की जाएगी। अभी जो अप्लाई कैसे करना है, तो एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को फिल करना है और स्पीड पोस्ट करना है, ये जो एड्रेस दिया हुआ है, ठीक है। The manager Kerala school sector eight R K Puram New Delhi one one double zero double two, ये पूरा एड्रेस है। अभी फ़ीस तो इसमें नहीं लग रही है। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.